तो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ new gmail account केसे बनाए और अगर आप भी किसी mobile में gmail ID बनाना चाहते हो तो इस वीडियो में मैं आपको पूरा प्रोसेश बताने वाला हूँ कि आप किसी भी mobile में new gmail account केसे बना सकते हो तो चले शुरू करते हैं तो Gmail account बनाने के लिए आपको अपने mobile में Gmail नाम का app ओपन करना है इस app में जाके आप किसी भी mobile में new Gmail account बना सकते हो तो सबसे पहले जिस mobile में Gmail account बनाना है उसमें आपको Gmail app ओपन करना है सबसे पहले Gmail नाम का app ढूंड रहा है इसको open करना है इसके बाद इस तरीके से आ जाएगा अब उपर कोने में आपको एक logo नजराएगा हेवाला देख लेजे इस logo पर click करना है इसके बाद इस तरीके से आ जाएगा आपको यहाँ पर add another account पर click करना है news email account बनाने के लिए add another account पर click करना इसको open करना अब इसको open करने के बाद इस तरीके से आ जाएगा अब आपको यहाँ पे Google वाला नाम देखने को मिलेगा हे वाला तो इसको कर लिजी open इसको जैसे ही open करोगे प्रोसेस होगा wait करना है और अगर आपने अपने mobile पर screen lock लगा के रखा है और आपके पास एक नया page आएगा इस तरीके से अब यहाँ पे देख लिजी यहाँ पे लिखा है create account तो Gmail account बनाने के लिए create account पर click करना है दो option आएगे इन दोनों में से किसी एक option को select करना है इसके बाद प्रोसेस होगा और इस तरीके से आ जाएगा अब यहाँ पे लिखा है create Google account ठीके यही आपका Gmail account होता है तो आप confused मत होना तो जिस नाम से आप Gmail account बनाना चाहते हो हो नाम यहाँ पे डालना है जैसे कि हम क्या करेंगे अपने नाम से बनाएंगे तो हम क्या करेंगे अपना नाम डालेंगे ठीके आप जो नाम से बनाना चाहते हो हो नाम आप यहाँ पे डाल देना ठीके हमने अपना नाम डाल देना अब आपको नाम डाल के बाद next करना है next करने के बाद process होगा और basic information बोलेगा तो यहाँ पे आपको अपना birthday date डालना है सबसे पहले month, day और year ठीके जो भी आपका birthday date का month होगा हो यहाँ पे month पर click करना और अपना birthday date का month पर click कर देना इसके बाद day डालना जो भी birthday date का day होगा हो डाल देना उसके बाद यहाँ पे year आपको डालना पड़ेगा ठीके उसके बाद gender पर click करना और अगर आप female हो तो female के आगे click करना अगर आप male हो तो male पर click करना है सब होने के बाद नीचे next को option मिलेगा next पर click करना इसके बाद इस तरीके से आ जाएगा अब हम यहाँ पर थोड़ा सा blood का का है क्योंकि हम नहीं दिखा सकते हैं आपको जैसा Gmail account बनाना है वैसा नाम डाल देना है जैसे कि हम क्या करेंगे यहाँ पर देख लीजे हम अपना नाम डालेंगे ठीके आप जो नाम से बनाओगे हो नाम आप यहाँ पर डाल देना ठीके जैसे कि हम कुछ अलग नाम इस तरीके से डाल देते हैं इसके बाद हम next करेंगे हो सकता है यहाँ पर आपके पास कुछ अलग option आएंगे क्योंकि यहाँ पर कभी कबार क्या होता है दोस्तों दो automatic gmail account आजाते है आईडी आजाते है अगर आपके पास दो automatic gmail आईडी आते हैं तो उनमें से एक को select करना और continue कर देना और अगर आपको पास यहाँ पर नाम डालने का आता है तो जैसा gmail account बनाना है वैसा नाम डाल दीजे यहाँ पर आज़र आएगा लेकिन हमने फिलाल blur करके रखा है ठीके इस तरीके से डालने के बाद आपको next करना है इसके बाद इस तरीके से आजाएगा create a strong password अब आपको यहाँ भी क्या करना है gmail id का एक password रख लेना है ठीके तो चले हम क्या करेंगे यहाँ पर password रख लेंगे password रखने के बाद आपको next करना है इसके बाद process होगा और add phone number का option आजाएगा आपको इस तरीके से नीचे जाना है और यहाँ पर दो option आएगे skip का yes I am in का अगर आप अपने new gmail account में अपना mobile number add करना चाते हो तो yes I am in पर click कर देना simple है और अगर यहाँ बाद में करना चाते हो तो आप skip का भी option मेंता है फिलाला में आप इस skip पर click करेंगे इसके बाद process होगा wait करना है और इस तरीके से आ जाएगा जो gmail account आपने select किया था बनाया था हो आ जाएगा अब आपको यहाँ पर next पर click करने के बाद privacy and term आएगा इस तरीकी से नीचे जाना है इस पर आपके पर प्रोसेस होगा और आपके पास एक नया page आ जाएगा तो यहाँ पर wait कर लेंगे इसके बाद process होगा और इस तरीके से Google services नाम हमको देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पर कुछ देर हम wait करेंगे यहाँ पर process होता है तब तक wait करेंगे इसके बाद यहीं पर आपको यहाँ पर जो Gmail account हमने नया बनाया है वो देखने को मिलेगा अब यहाँ भी हमारा Gmail account बनका तयार हो गया है जो Gmail account नया बनाया है आपने हो देखने के लिए फिर से Gmail app को open करना फिर से open logo पर click करना और यहाँ पर आपका Gmail account आ जाएगा जो आपने नया बनाया था इस तरीके से आप Gmail लाकाण बना सकते ही न्यू उम्मीद कता हूँ कि आप कोही वीडियो फसंद आई ही पसंद आई है तो वीडियो को लाइक आज नो करें सब्सक्राइब आम मिलेंगे नहीं टेकनोलोज की वीडियो के साथ